हेलो व्रिवन कैसे हो आप सभी बीट की रिजल्ट आ गई है और बहुत ही सौकिंग रिजल्ट आई है दोस्तों तो आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे रैंक वर्सेस मार्क्स अप जितने भी लोगों ने रिजल्ट दिखाएं सब लोग सौक्ट हो रहे हैं कि इतना ज स्क्राइब कर दीजिए कोई भी यल्प चाहिए तो हमारी टीम से बात कर सकते हो दोस्तों आप लोग स्क्रीन पर देख पारें आप रैंक वर्सेस मार्क्स मैंने लिखके रखा है यह नीट के बाद हुई है एक स्टूडेंस का रिजल्ट है 700 मार्क्स आय थे और उनकी रैं मार्क्स पर जो रैंक गई है वो गई है 10,000 रैंक गई है उसके बाद देखिए तो 657 मार्क्स पर रैंक गई है 23,484 यानि कि MBBS की जो बिहार है राजस्खान है और मेजूरिटी ऑफ श्टेट में MBBS की जेनरल OVC और EWS की cut-off जो है वो आपका 675 एंड 23,484 रैंक तक खतम हो जाएगा यानि कितने स्कोर पर 657 जो की और जितने भी एक्सपर्ट थे वो 615,620 इतना एक्सपेक्ट कर रहे थी कि जाएगी लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि जनरल EWS और OVC की जो cut-off है वो 657 के आसपास खतम हो जाएगा क्योंकि 23,484 रैंक यहां पर आ गई है उसके जएगेद गई है यहां पर 600,620 रैंक है यानि कि आम का जो वा समतने साउन सबब्याइट है यहां पर 29,126 रैंक है यानि कि 650 से नीचे किसी भी एश स्टेट मुझे नहीं लग रहा कि हिस सदमें बाइभी स्कैटारी में आते हैं चाहे श्टेट हो चाहे औल इंडिया हो ठीक है सेफेश्ट स्कॉर बाले जो है वह आए 675645 मार्क्स पर गई यह बच्चो का रेंक 33,591 यानि कि आपको बी एच ची उगरा चाहिए बीए में बीए एमस में बीए ची उगरा चाहिए तो आपको 650 से 645 के बीच में अगर मार्क सा रहें तो बीए एमस बीए ची उ मिल जाएगा आपको ठीक है 649 नंबर की बात करें तो आपका रहा है 49144 रैंक ठीक है दोस्तों अब चलते हैं नेक्स्ट में 619 मार्क्स पर रहा है 69162 रैंक 600 मार्क्स पर जो रैंक देखिए यहां पर 8562 यानि कि बीए एमस और देखिए यहां पर 589 मार्क्स पर कितना मार्क्स पर दोस्तों 589 मार्क्स पर जो रैंक रहा है 931224 रैंक यानि कि बीए एमस इसकी बात कर रहे हैं आयरवेदा की बीए एमस गोवर्मेंट गोवर्मेंट आडेड किसकी किसकी बात कर रहे दोस्तो B.A.M.S. गोवर्मेंट और गोवर्मेंट आडेड की जो कटफ रहने वाली है वो रहने वाली है 590, 590 के नीचे भारत का घटिया से घटिया प्राई गोवर्मेंट B.A.M.S. कॉलेज आपको नहीं मिलेगा general EWS और OBC category में जितने भी cut-up इसे पहले बताए गए सारा cut-up और सारा scenario फेल हो गया जितने भी expert की राय थी सब की राय फेल हो गई है ठीक है दोस्तों अब बात करते है 564 marks पे 1,23,114 rank रही थी उसके बाद 520 marks पे देख लिजें यहां पर 1,88,144 rank रही थी तो यहां पर आपका जो है B.H.M.S. जो B.H.M.S. जो homeopathy course है वो आपका खतम हो जाएगा 1,88,164 rank पर यानि कि 520 marks के नीचे आपको B.H.M.S. किसी को भी नहीं मिलेगा general EWS और OBC category के candidate को B.H.M.S. हो चाहे B.U.M.S. हो B.U.M.S. के लिए आपको 540 से नीचे तो हमको नहीं लग रहा है कि B.U.M.S. किसी बच्चों को मिलेगा 540 से 545 से नीचे आपको किसी को भी B.U.M.S. कोर्स नहीं मिलेगा किसी का ध्यान रखिएगा दोस्तों क्योंकि जो है आपका 1,30,000 के बाद B.U.M.S. कोर्स नहीं जाती है उसके बाद देखे 419 marks पे जो रैंक है वो तील लाक रैंक है यानि जो ST category के बच्चे होंगे ST category वाले जो बच्चे होंगे जिनका तील लाक रैंक आ रहा है कितना 419 marks पे उनी को B.H.M.S. और B.U.M.S. कोर्स मिलेगा और जो भी बच्चे जिन भी बच्चे का SC और ST category में B.M.S. कोर्स चाहिए उन बच्चों का score around up होना चाहिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ around up जो marks होना चाहिए 510 के आसपस marks होगे ना 500 plus उनी बच्चों को इस साल B.A.M.S. जो है SC category में मिल पाएगा B.H.M.S. SC category में लेने के लिए आपको जो है marks चाहिए कितना जो marks आपको चाहिए दोस्तों वह 445 के आसपस चाहिए ठीक है तो यह थी rank versus marks और expected cut-up जो जो अब आप लोग के कितने marks हैं कोमेंट करके जरूर बताइए दोस्तों डीटेल वीडियो हरे स्टेट की cut-up की और लिडिया कोटा की हमारी चैनल पर आ जाएगी मिलते हैं नए अपडेट के सांथ अपता के लिए बाई बाई